Hello friends, welcome to my youtube channel. Friends, HP का 24 इंच का Lcd Monitor है जिसका मॉडल नंबर है ZR24W। तो इसमें पावर की प्रॉब्लम है, तो इसको हम रिपेयर करेंगे। तो ये देखिए पावर लगा हुआ है लेकिन ये ऑन नहीं हो रहा है। तो पूरा वीडियो देखिए, है इसमें प्रॉब्लम इस टाइप की आती है ज़्यादातर इस मॉडल में, और प्रॉब्लम भी बहुत छोटी सी है लेकिन ये ऑन नहीं हो रहा है। तो पूरा मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा इसमें कि चेक कैसे करना है, इसका सप्लाई ख़राब है, Logic Card ख़राब है कि कहाँ पर प्रॉब्लम है। तो शुरू से अंत तक पूरा वीडियो देखिए तो आप ज़रूर कर पाएंगे इस टाइप का अगर फॉल्ट आता है आपके पास तो। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए बहुत सारी इस टाइप की वीडियोस मैं बनाता रहता हूँ। तो चलिए इसको खोल लेते हैं और खोलने के बाद फिर चेक करेंगे कि इसमें प्रॉब्लम कहाँ पर है। तो ये मैंने मोनिटर को खोल लिया है। तो अब ये देखिए सप्लाई है, Logic Card है और ये इन्वर्टर का कनेक्टर है। तो हमें इनको स्टेप बाय स्टेप चेक करना है और एक Control panel है। तो ये सारी चीज़ें हम चेक करेंगे कि इसमें प्रॉब्लम है एक्चुअली में कहाँ पर, तो उसी के हिसाब से हम इसका सलूशन ढूंढेंगे। तो इसको सबसे पहले हमें आ, सप्लाई पर आपको वोल्टेज चेक करनी है कि आउटपुट वोल्टेज हमें कुछ मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, क्योंकि हमारा मोनिटर ऑन नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर हम आउटपुट कनेक्टर पर 5 वोल्ट चेक करेंगे, क्योंकि ये देखिए 5 वोल्ट बन रहा है और बस अभी 5 वोल्ट ही आएगा जब मोनिटर ऑन होता है। बाकी वोल्टेज इन्वर्टर की और पैनल के लिए जो जाती है 12 वोल्ट, वो सब बाद में बनेगी। तो ये एक बार निकाल कर चेक कर लेंगे। इसलिए मैं निकाल कर चेक कर रहा हूँ कि कई बार यहाँ पर वोल्टेज 5 वोल्ट आपको नहीं मिलती है तो आपको ये Logic Card से डिस्कनेक्ट करके इस तरह से चेक करना है। अगर Logic Card डिस्कनेक्ट करने के बाद आपकी वोल्टेज मिल रही है तो इसका मतलब Logic Card में शॉर्टिंग है, इसीलिए मैंने निकाल के चेक किया। और पावर ये दोबारा जब लगाना है तो आप पावर को ऑफ कर दें, लगाएं, नहीं तो अगर नहीं भी ख़राब होगा तो आपको ख़राब हो सकता है। तो यहाँ पर एक बार कार्ड में सारी वोल्टेज चेक कर लेंगे। तो ये रेगुलेटर दो लगे हुए हैं, देखिए ये 3.3 वोल्ट का है जिस पे हमें प्रॉपर वोल्टेज आ रही है, और ये 5 वोल्ट का रेगुलेटर है, ये देखिए यहाँ पर भी आ रहा है। तो यहाँ पर वोल्टेज की प्रॉब्लम नहीं है, यहाँ पर सही है। और अगर यहाँ हमें वोल्टेज नहीं मिलती तो इसकी शॉर्टिंग हम चेक करते हैं। डेड में कई बार रेगुलेटर ख़राब होते हैं तो उस केस में चेंज करना पड़ता है। यहाँ पर देखिए ऑन नहीं है तो यहाँ पर वोल्टेज अभी हमें वीसीसी वोल्टेज नहीं आएगी जो पैनल के लिए सप्लाई है। और इधर भी वोल्टेज चेक कर लेंगे इस साइड में कि बायोस, बायोस है, देखिए उसकी सप्लाई चेक कर लेंगे। तो शॉर्टिंग नहीं है तो इसलिए पूरी सप्लाई पैनल में बन रही है। हम कहीं भी चेक करेंगे सारी वोल्टेज जो हमें मिलनी चाहिए सब मिल रही हैं पूरे कार्ड में। तो इसका मतलब हमारा कार्ड ओके है, फिर भी ऑन नहीं हो रहा है। तो अब हमें ढूंढना है कि ये एक्चुअली में फ़ॉल्ट है कहाँ पर।
और शॉर्टिंग तो है नहीं, वोल्टेज भी प्रॉपर बन रही है। तो देखिए इसका Control panel है, इसको भी हम चेक कर लेंगे क्योंकि सारी वोल्टेज बन रही है। एक बार लगा कर देख लेते हैं अभी ऑन हो रहा है या नहीं ऑन हो रहा है। तो ये देखिए लगा दिया है हमने। तो अब एक बार ऑन करके इसको प्रॉपर चेक करेंगे। ये ऑन ऑफ स्विच है और यहाँ पर हम वोल्टेज चेक कर लेंगे कि यहाँ हमें वोल्टेज मिल रही है या नहीं, क्योंकि यहाँ पर 3.3 वोल्ट हमें मिलनी चाहिए जब भी हमारा मोनिटर ऑन होगा। ये देखिए नहीं आ रहा है, ये हाफ वोल्ट के आसपास आ रहा है। तो यहाँ पर ऑन ऑफ स्विच पर हमें वोल्टेज नहीं मिल रही है 3.3 वोल्ट, जिससे कि हमारा मोनिटर ऑन हो जाए। तो अब हमें यहाँ पर वोल्टेज लाना है और उसके पहले हमें कनेक्टर पर एक बार चेक करना पड़ेगा कि कनेक्टर पर यहाँ वोल्टेज आ रही है कि नहीं। अगर यहाँ वोल्टेज हमें मिलेगी तो इसका मतलब है इधर कहीं ट्रैक डिस्कनेक्ट होगा तो हमें बनाना पड़ेगा। लेकिन यहाँ कनेक्टर पर भी वोल्टेज नहीं मिल रही है हमें, जो ये केबल आ रही है यहाँ पर भी वोल्टेज नहीं है। अब हम कार्ड में चेक कर लेंगे। कार्ड में ऑन ऑफ का जहाँ लगा हुआ है कनेक्टर वहाँ पर वोल्टेज मिल रही है कि नहीं। ये देखिए टू वोल्ट भी आ रहा है, देखिए three point three volt approx आ रहा है। तो इसका मतलब कार्ड से ऑन ऑफ के लिए जो वोल्टेज हमें चाहिए वो बन रहा है Logic Card में। तो ये देखिए अभी भी यहाँ पे नहीं वोल्टेज मिल रही क्योंकि ये हमारा अभी कार्ड ऑन नहीं है। तो इन्वर्टर की भी देख लीजिए वोल्टेज 19 वोल्ट आएगा यहाँ पर इन्वर्टर के लिए, Lcd monitor है। तो यहाँ पर भी हमें वोल्टेज नहीं मिल रहा है। तो अब इसका मतलब एक कार्ड भी ओके लग रहा है और सप्लाई भी। तो अब हम इसको डायरेक्ट ऑन कर लेंगे। जो 3.3 वोल्ट है उसको ग्राउंड से टच करेंगे एक बार तो ऑन हो जाता है। तो अब देखते हैं यहाँ पर वोल्टेज, ये देखिए 12 वोल्ट बन गया हमारा। इसका मतलब है कार्ड ऑन हो गया है। यहाँ से डायरेक्ट हमने जो यहाँ पर कनेक्टर, कनेक्टर से ऑन कर लिया है। अब आपको इन्वर्टर की वोल्टेज चेक करके दिखाता हूँ। ये देखिए वहाँ पर भी 19 वोल्ट आ गया है। तो ये कार्ड ऑन हो चुका है। अगर हम लगाएंगे तो पैनल में डिस्प्ले आ जाएगा। लेकिन अभी ये प्रॉपर सोल्यूशन नहीं है क्योंकि हमें Control panel से भी ऑन ऑफ करना है और वहाँ पर एलईडी भी ग्लो होनी चाहिए। तो एक बार लगा के अब देखते हैं, कार्ड ऑन हो गया है, पावर हमने बंद कर दिया है। तो अब एक बार इसको कनेक्ट करके Control panel फिर चेक करेंगे कि ऑन हो रहा है या नहीं हो रहा है। यहाँ पर लाइट आ रही है Control panel पर कि नहीं। ये देखिए ऑन कर दिया है मैंने। अब ऑन ऑफ करके देखते हैं। ये देखिए नहीं ऑन हो रहा है। तो इसका मतलब एक ख़राब था हमारा केबल। तो केबल ख़राब है तो इसको हम देखिए यहाँ से आ, कट करके, मुझे लग रहा था यहाँ कॉर्नर पे ख़राब है, तो एक बार फ़ाइल लेके कोई इस तरह से आप बनाएंगे तो बन जाएगी केबल। यही केबल अगर यहाँ से कनेक्टर के पास टूटी होगी आप दोबारा यूज़ कर सकते हैं इसको। तो अभी ये पीछे की साइड से दोनों साइड से इसको इस कर घिसना होता है जिससे अंदर अंदर का जो इसकी वायर है वो दिख जाए। तो अभी मैंने एक ही साइड किया है, तो एक बार कनेक्टिविटी चेक कर लेंगे कि बीच से कहीं ख़राब तो नहीं है। अगर बीच से नहीं ख़राब होगी तो यही लगा देंगे, फिर सोल्डर कर देंगे। अगर ख़राब होगी तो फिर दूसरी केबल चेंज करेंगे। तो ये देखिए कनेक्टिविटी नहीं आ रही है, तो ये केबल कहीं बीच से हमारी ख़राब है। तो यहाँ पर अगर ये ऐसी केबल नहीं है तो आप वायर भी पतली वाली लेके आप बना सकते हैं। डायरेक्ट यहाँ पे, यहाँ पर आप कनेक्ट कर सकते हैं Logic Card में, तब भी आपका काम हो जाएगा। लेकिन हमारे पास एक पुराना Control panel पड़ा है इस मॉडल का, तो उसको लगाकर फिर हम चेक करेंगे। बस मैंने आपको बताने के लिए किया है कि अगर आपके पास नहीं होगा तो इस टाइप से आप कर सकते हैं। तो देखिए सेम Control panel है मेरे पास, इसको लगाकर हम चेक करेंगे। और फ्रेंड्स अगर आपको कोई पार्ट चाहिए एलसीडी एलईडी का तो मैंने नंबर दिया हुआ है, आप WhatsApp कर सकते हैं। मैक्सिमम अवेलेबिलिटी होती है, हम आपको कहीं भी प्रोवाइड करवा देंगे इंडिया में। तो ये देखिए मैंने लगा दिया है, तो अब ऑन करके एक बार चेक करेंगे इस कार्ड में एलईडी ग्लो हो रही है या नहीं। ये देखिए ऑन कर दिया है और एलईडी ये ग्लो हो रही है। लाइट बंद करके मैं आपको दिखाता हूँ, प्रॉपर दिखेगा। ये देखिए ये लाइट जल रही है इसलिए थोड़ा सा कम दिख रहा है। देखिए ब्लू बिल्कुल सही हो रहा है। और इसका स्विच ख़राब था इस Control panel का, तो मैंने दूसरा स्विच लगा दिया था। ये देखिए ऑन ऑफ भी हो रहा है प्रॉपर। ये देखिए तो कुल मिलाकर इसमें हमें यही फॉल्ट मिला कि इसकी केबल कहीं ना कहीं से ब्रेक थी और एक Control panel उसका सही होगा तो हम इसको पैक करके एक बार चेक कर लेंगे प्रॉपर कि अभी डिस्प्ले आ रहा है कि नहीं आ रहा है। वैसे हो जाएगा, इसमें पावर की ही प्रॉब्लम थी। तो पूरा इसको पैक कर लेंगे एल वी डी एस केबल लगा के और सारी चीज़ें, फिर ऑन करके देखेंगे। तो चलिए power on करके एक बार चेक कर लेते हैं। ये देखिए मैंने ऑन कर दिया है और डिस्प्ले आ गया। ये देखिए पूरा एकदम प्रॉपर बढ़िया डिस्प्ले आ रहा है और एलईडी भी ग्लो हो रही है। तो ऑन ऑफ करके एक बार चेक कर लेंगे ऑन ऑफ हो रहा है कि नहीं। ये देखिए ऑन ऑफ भी हो रहा है। तो फिर ये देखिए ऑन कर दिया मैंने, डिस्प्ले आ गया। तो फ्रेंड आई होप कि ये वीडियो पसंद आया होगा।